Welcome to our channel दुनिया सासवाओ की आज फिर से हम आपके लिए एक क्रियेटिव वीडियो लेकर आएं हैं गर्मियों का मौसम हैं, हम सभी कोल्रिंग्स पीते ही हैं और फिर उस कोल्रिंग्स की बोतलों को फेक देते हैं हम भी वही फेकने जा रहे थे तो सोचा इसे क्यों फेके आज इसके साथ कुछ क्रियेटिव करते हैं तो हमने इस कोड्रिंग्स की बोतल का इस्तेमाल किया और इससे हमने Pen Stand बनाया है या Pen Stand बच्चों को बहुत पसंद आएगा इसे आप बच्चों के टेवल पर सजा सकते हैं उनके रूम में सजा सकते हैं आप बात्रूम में भी इसका इस्तमाल ब्रस्ट वगेरा रखने में कर सकते हैं या फिर अपने गार्डेन में छोटे छोटे प्लांट्स लगा सकते हैं हमारे वीडियो को अंतक जरूर देखे और अगर आपको हमारा या वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें आपका एक लाइक और सब्सक्राइब हमें उम्मीद देता है कि हम आपके साथ और नए-नए वीडियो को लेकर आएं तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं रैबिट स्ट्राइट पैंसिल स्टैंड बनाने के लिए हमने एक कोर्णिंग्स के बोतल को लिया है जिसमें हम ड्रॉ कर लेंगे मिडिल में ब्लैक स्केज़ पैंसे हम आउटलाइन तयार करेंगे और उसके बाद रैबिट के दो यर की डिजाइन को बनाएंगे देख सकते हैं रैबिट की दोनों कान बन चुकी है अब हम कटर के हैल्प से इसे कट करेंगे देखिए हमने अपने बोटल को कट कर लिया है अब इसे हमें अपने मन चाहिए कलर से कलर करना है हम यहां यलो कलर ले रहे हैं इस पूरे बोटल को यलो कलर से कलर कर ले आप चाहिए तो पेंग, वाइट, ओरेंज, ग्रीन अपने मन चाहिए कलर से बोटल को कलर करें हमने इसे पुरी तरह से येलो कलर कर दिया है अब इसे हमें पांच मिनट के लिए सूखने के लिए छोड़ देना है जब तक हमारा बॉटल सूख रहा है तब तक हम इसके पार्ट्स को तयार करेंगे हमने इसके दो इयर कट किये हैं ओविल सेप में इसे हम वाइट कलर से कलर कर लेंगे हमने दो छोटे छोटे सर्कल कट किये हैं जिसे हम वाइट कलर कर देंगे यह हमारे रैबिट की आइस बन जाएगी ये रैबिट की नोस ये रैबिट की दोनों लेग इसे पंजा भी बोल सकते हैं इसे भी हम वाइट कलर से कलर कर देंगे पंजे के अंदर हम एक छोटा सर्कल और तीन ओविल साइस हमने कट किया है जिसे हम येलो कलर से कलर करेंगे हमने आखों के लिए जो सर्कल को कलर किया था उसके बीचों बीच ब्लैक कलर से कलर करेंगे हमारे सभी पार्ट सूप चुके हैं ग्लूगन की सहायता से अब हम सारे पार्ट को अपने बॉटल में अटेच करेंगे सबसे पहले तो हम एर लगाएंगे देखिए दोनों एर अटेच हो चुकी है आप चाहे तो फैबिकॉल का भी इस्तमाल कर सकते हैं अब बारी है आइस की नोज रैबिट के पंजे को तयार करेंगे नीचे हिस्से में छोटे वाले सरकल को आड़ करेंगे और उपर तीन ओविल साइज को आड़ करेंगे हमारा दोनों पंजा तयार है आईए अब इसे बॉटल में लगाते हैं अब इसकेच पैन की सहाइता से इसका मूँ तयार करेंगे और इसकी मूच्छे बनाएंगे देखिए यह तयार है आईए इसे डेकरेट करते हैं देखिए हमने इसमें स्केच पैन और पैन पैंसिल डालकर इसका इस्थमाल किया है आप चाहे तो इसका इस्थमाल फ्लावर पॉट के रूप में भी कर सकते हैं या बात्तुरू में ब्रश वगेर भी रख सकते हैं उम्मीन है आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया है अगर आपको हमारा यह वीडियो पसंद आये तो हमारे चैनल को लाइक करें सेर करें और सब्सक्राइब करें धन्यवाद